क्वेश्चन का कहना है कि ए ने एक घड़ी एक सौ नब्बे रुपया में बेचा और इस प्रकार उसे पाँच परसेंट का लॉस हुआ, नुकसान हुआ, घाटा हुआ। घड़ी का लागत मूल्य यानी सीपी यानी कॉस्ट प्राइस क्या है? तो हमें देखना ये चाहिए कि सबसे पहला जो मेन फ्रैक्शन होता है ना, वो होता है सौ बटा में सौ। अगर आपको दस परसेंट का नुकसान हो रहा है या कुछ भी हो रहा है, इसमें से आप माइनस करेंगे। नुकसान की स्थिति में माइनस, लाभ की स्थिति में प्लस करेंगे। तो यहाँ पर कहता है कि पाँच परसेंट जो है हमें, वो पाँच परसेंट हमें नुकसान हुआ तो पाँच परसेंट इसमें से घटाएँगे तो वो बनेगा पंचानवे बटा में सौ। तो ये फ्रैक्शन हो गया। अब हमें डिसाइड ये करना है कि ये हमारा फ्रैक्शन बन चुका है, पाँच परसेंट लॉस का मतलब पंचानवे बटा सौ। क्वेश्चन कहता है कि अगर मैंने किसी चीज़ को <clears throat> एक सौ नब्बे रुपये में मैंने बेच दिया और एक सौ नब्बे रुपये में बेचा और मुझे लॉस हुआ, नुकसान हुआ, इसका मतलब साफ है कि मैंने जो ख़रीद के लाया है वो एक सौ नब्बे रुपये से ज़्यादा का था, तभी तो मुझे नुकसान हुआ। तो एक सौ नब्बे रुपये का ज़्यादा था और उसी कंडीशन में हमें नुकसान हुआ। तो अगर हमें ये पता चल गया कि एक सौ नब्बे रुपये से उस चीज़ को मैंने ज़्यादा में ख़रीद करके लाया था, तो ये ऊपर में ज़्यादा वाला फ्रैक्शन को ऊपर करिएगा, यानी पंचानवे और सौ में ज़्यादा सौ है, इसलिए सौ को ऊपर कर दीजिएगा। तो सौ बटा में ये हो जाएगा पंचानवे, <clears throat> पाँच से काटिएगा तो ये बीस बार में, ये वाला उन्नीस बार में, उन्नीस से काटिएगा तो ये दस बार में, यानी ख़रीद करके मैं इसको दो सौ रुपया में लाया था। सीपी मेरा लागत मूल्य दो सौ रुपया था। तो याद रखेंगे कि सबसे पहला फ्रैक्शन बनाया जाता है, मेन फ्रैक्शन सौ बटा में सौ होता है, पाँच परसेंट लॉस यानी घाटा का मतलब पंचानवे बटा सौ। किसी चीज़ को एक सौ नब्बे रुपया में बेचा और मुझे नुकसान हो रहा है, इसका मतलब साफ है कि मैं ख़रीद करके एक सौ नब्बे से ज़्यादा में लाया था, तो जो फ्रैक्शन ज़्यादा रहेगा उसको ऊपर डाल देना है। तो पंचानवे और सौ में सौ ज़्यादा था, इसलिए उसको मैंने ऊपर किया और काटा तो पता चला कि सीपी यानी कॉस्ट प्राइस लागत मूल्य मेरा दो सौ रुपया था। दो सौ रुपये में इसको मैं ख़रीद के लाया था। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, आयत की लंबाई तथा चौड़ाई को क्रमशः दस परसेंट और बीस परसेंट बढ़ा दिया गया तो आयत के क्षेत्रफल में कितने परसेंट का वृद्धि होगा? तो याद रखिएगा ऐसे क्वेश्चन में, ऐसे क्वेश्चन में जो फॉर्मूला होता है कमी या वृद्धि का मतलब x plus y plus x y by hundred होता है, x plus y plus x y by hundred होता है। लाभ की स्थिति में प्लस और माइनस, हानि की स्थिति में माइनस कर दिया जाता है। तो कमी या वृद्धि दोनों के लिए फॉर्मूला जो हमारे पास होगा वो होगा X plus Y plus X Y by hundred, ये हमारा फार्मूला होगा। और x का मतलब और y का मतलब ये परसेंटेज जो दस परसेंट और बीस परसेंट दिया हुआ है। तो कहता है कि दस परसेंट तथा बीस परसेंट बढ़ा दिया गया, तो यहाँ पर बढ़ाया जा रहा है तो लॉस नहीं हो रहा, नुकसान नहीं हो रहा है, बढ़ेगा, तो ये प्लस साइन यूज करेंगे। यानी हम यूज करेंगे दस प्लस दस प्लस बीस प्लस दस गुने, यहाँ पर नहीं हो पाएगा, यहाँ देख लीजिएगा, दस प्लस बीस गुने दस, सॉरी यहाँ प्लस होता है, ये हमारा प्लस है, दस गुने बीस और बटा में सौ। यहाँ से जब मैं काटूंगा तो यहाँ दो यानी बीस और दस तीस, और ये प्लस का साइन है यहाँ पे, तो यहाँ पर दो और है, तो बीस दस तीस और दो बत्तीस परसेंट का हमें प्रॉफिट होगा यानी लाभ होगा। और अगर क्षेत्रफल की बात करें तो बत्तीस परसेंट हमारा क्षेत्रफल बढ़ जाएगा। एक बार फिर से, तो यहाँ पर कहता है क्वेश्चन कि अगर आयत की लंबाई और चौड़ाई को दस दस परसेंट बढ़ा दिया जाए तो इसके क्षेत्रफल पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो याद रखेंगे कि क्षेत्रफल पर जो भी होगा वो x plus y plus X Y by hundred के हिसाब से होता है। तो एक है दस और दूसरा है बीस, प्लस का साइन है, दस गुने बीस और बटा में सौ करेंगे, काटेंगे तो यहाँ से दो कट दो बचेगा, बीस और दस तीस होता है, तीस और दो बत्तीस परसेंट का हमें यहाँ पर क्षेत्रफल जो है हमारा बढ़ जाएगा यानी वृद्धि हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कहता है कि ए और बी किसी काम को सोलह दिन में कर सकते हैं, जबकि ए अकेला उस काम को चौबीस दिन में कर सकता है, तो बी अकेला इस काम को कितने दिन में करेगा। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन के लिए हमें क्या करना चाहिए, सबसे पहला चीज़ कि ये हम देख लें कि ये मिल करके काम जो कर रहे हैं ये टोटल काम कितना है, और जब हम टोटल काम जान जाएंगे तो बड़ा आसानी से इन्हें हम बना सकते हैं। जैसे कहता है कि ए और बी दोनों मिल करके, ए और बी दोनों मिल करके इस काम को सोलह दिन में करते हैं और ए अकेला इस काम को चौबीस दिन में करता है, ए अकेला इसको चौबीस दिन में। इन दोनों का एलसीएम लेंगे, एलसीएम आ जाएगा फोर्टी एट अड़तालीस, और ये होता है पूरा काम, यानी काम हमें टोटल अड़तालीस करना है। इससे भाग देंगे तो तीन बार में, इससे भाग देंगे तो दो बार में, यानी ए और बी दोनों मिलकर के सिर्फ तीन काम कर पाएंगे, ए अकेला इसे सिर्फ दो काम कर पाएगा। काम हमें टोटल अड़तालीस यानी फोर्टी एट करना है।
तो अब आप यहाँ देखेंगे कि जब ए और बी दोनों मिलकर के तीन गो काम कर रहा है और ए अकेला दो काम कर रहा है, इसका मतलब बी साफ हो गया कि वो एक काम कर पाता है। तो बी अगर एक दिन में एक काम करेगा तो पूरा उसको 48 काम करने में एक के हिसाब से 48 दिन लग जाएंगे। तो हमारा जो क्वेश्चन है, एक अकेला इस काम को सॉरी ए नहीं, ए तो करेगा बी, बी अकेला इस काम को 48 दिन में करेगा। दोनों का एलसीएम लेने से ये 48 आया और ये पूरा काम कहलाता है, यानी हमें काम जितना करना है ये पता चलेगा। भाग देंगे तो कैपेसिटी यानी क्षमता पता चलता है, यानी ए और बी अगर दोनों मिल करके 16 दिन में करते हैं, ए अकेला 24 दिन में, तो यानी दोनों मिलकर के तीन काम कर रहा है और ए अकेला दो काम, इसका मतलब बी अकेला सिर्फ एक दिन में एक काम करता है और वो 48 काम करने में पूरे 48 दिन लेगा। तीन संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात छः अनुपात आठ है। यदि इनका गुणनफल बानवे सौ सोलह है तो तीनों संख्याओं का योग कितना होगा। तो तीनों संख्याओं का जो योग हमसे पूछा जा रहा है उसके लिए हम इसको आराम से रेशियो मेथड से भी बना सकते हैं, एक्स मान के भी बना सकते हैं। तो बहुत सारे तरीके होते हैं इस सबको बनाने के लिए। देखिए पहला चीज़ कहता है कि तीन रेशियो है, तो मान लीजिए कि एक रेशियो आपका ए है, बी है, सी है, ये है थ्री रेशियो में, ये वाला है सिक्स रेशियो में और ये वाला है एट रेशियो में। तो यहाँ पर कहता है कि तीनों का गुणनफल यानी मल्टीपल जो है वो बानवे सौ सोलह है। तो तीनों को जब यहाँ पे मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपका आएगा three into six into eight equal to बानवे सौ सोलह। तो आप इसको यहाँ से काटना शुरू करिए। तो अगर इसको मैं काटता हूँ तो देखिएगा छः और तीन छत्री अठारह से काटता हूँ, अठारह पच्चीस नब्बे बचा दो, और यहाँ पर अठारह एकम अठारह, अठारह दूना छत्तीस। फिर मैं आठ से इसको काट देता हूँ तो आठ छक अड़तालीस और तीन बचा आठ चौका बत्तीस, यानी मैं कह सकता हूँ कि एक रेशियो का जो वैल्यू आया वो आया बत्तीस। तो एक रेशियो का वैल्यू अगर यहाँ पे हमारे पास <clears throat> बत्तीस है, छः छतरी अठारह, ठीक है, अठारह पच्चीस नब्बे, दो आया इक्कीस, अठारह एकम अठारह, अठारह दूना के छत्तीस, यहाँ तक ठीक है। आठ से जब मैंने इसको काटा तो आठ छः अड़तालीस और आठ चौका बत्तीस, यानी एक रेशियो का जो वैल्यू आया वो वैल्यू आया चौंसठ। तो याद रखेंगे कि यहाँ आपने मल्टीप्लाई किया है, अगर इसको आप एक्स माने होते हैं तो यहाँ पर एक्स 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 मल्टीप्लाई हो करके ये हो जाता क्यूब, यानी हम कह सकते हैं कि हमारा एक्स क्यूब का वैल्यू आता चौंसठ, सिक्सटी फोर। तो एक्स का जो वैल्यू होगा वो होगा चार। एक्स का क्या वैल्यू अगर चौंसठ है तो ए, ए, एक्स क्यूब का वैल्यू चौंसठ है तो एक्स का वैल्यू चार होगा। तो इसका मतलब हुआ कि अगर एक्स का वैल्यू चार है तो चार से जब मैं इसमें मल्टीप्लाई करूँगा तो ये आएगा चार तिया बारह, ये चार छक चौबीस और इस चारों अट्ठे बत्तीस। अब हमें यहाँ पर जब टोटल का योग चाहिए तो हम लिखेंगे बारह, चौबीस और बत्तीस का योग यानी सम हमें चाहिए। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि बारह प्लस चौबीस और प्लस बत्तीस। जब हम इसको जोड़ेंगे तो चार दो छः और दो आठ, तीन दो पाँच और दो सात, सेवेंटी एट आएगा और ये हमारा आंसर हुआ। एक बार आप हम इसको फिर से समझते हैं। देखिए पहला चीज़ कहा कि तीन रेशियो है तो इसको three x, six x, eight x मैंने माना। मल्टीप्लाई बोला कि गुना करिएगा तो बानवे सौ सोलह आएगा, काटा तो यहाँ एक्स एक्स जब गुना हुआ तो एक्स क्यूब बना और एक्स क्यूब का जो वैल्यू आया वो आया चौंसठ। ऐसे एक रेशियो का वैल्यू चौंसठ आ रहा था, तो एक रेशियो का वैल्यू अगर चौंसठ आ रहा था तो एक्स क्यूब का वैल्यू हमारे पास चौंसठ आएगा तो एक्स का वैल्यू चार आएगा। तो जब एक्स का वैल्यू अगर चार आ गया तो थ्री एक्स चार तिया बारह, छत छः चौके चौबीस और आठ चौका बत्तीस आएगा। यानी टोटल यहाँ पर हमारे पास बारह, चौबीस और बत्तीस आया और इनका कहता है कि योग बताइए, योग। तो यहाँ पर जब हम इसको योग बनाएंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा सेवेंटी एट। अगला क्वेश्चन कहता है कि बराबर क्षमता के पंद्रह पंप किसी टैंक को सात दिन में भरते हैं, टैंक को पाँच दिन में भरने के लिए कितने अतिरिक्त पंप की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन हमारे पास है वो है टाइम एंड वर्क से, जो कि ये M W F M D H जो होता है मैन डे आवर, वहाँ से है। तो यहाँ पर कहता है question man day hour M D H formula पर चलता है, यानी आदमी दिन घंटा को ऊपर और डब्लू का मतलब वर्क यानी काम को नीचे लिखा जाता है। कहता है कि कोई पंद्रह पंप किसी काम को मान लीजिए कि सात दिन में कर लेते हैं, तो मैं चाह रहा हूँ कि इसी काम को पाँच दिन में, तो कितने एक्स्ट्रा और पंप लगाना चाहिए। तो ऐसे बनाने के तरीका ये है कि पंद्रह पंप अगर किसी टैंक को सात दिन में भरते हैं तो उसको मल्टीप्लाई के साथ लिखा जाता है, तो तो के लिए बराबर का साइन, तो कितने और पंप, यानी पंद्रह तो रहेंगे ही, इसके अलावा मुझे एक्स और चाहिए, तो कितने और पंप इसको पाँच दिन में भर सकते हैं, यानी पंद्रह पंप मिलकर के सात दिन में अगर किसी टैंक को भर सकते हैं तो कितने और, तो तो के लिए बराबर का साइन, कितने और, तो मान लेते हैं एक्स और, यानी पंद्रह तो रहेंगे, उसके अलावा एक्स और, इस चीज़ को पाँच दिन में भर सकते हैं। तो पाँच से इसको काटिए तो पाँच दिया पंद्रह, सात त्री इक्कीस, यहाँ पर आया इक्कीस और ये वाला आपके पास प्लस है पंद्रह, इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, और जब आप इसको घटाइएगा तो इक्कीस में से पंद्रह जाएगा तो आएगा आपका छः, यानी आप कह सकते हैं कि छः पंप और हमें लगाना चाहिए। छः पंप अगर हम और लगा देंगे तो हमारा ये टंकी पाँच दिन में ही भर जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन। एक गेंद किसी ऊंची इमारत की छत के अचल त्वरण 9.8 मीटर प्रति सेकंड से गिराई जाती है, तीन सेकंड के बाद इसका वेग क्या होगा? तो यहाँ पर क्वेश्चन कहता है, हम्म, चलिए अब कुछ और क्वेश्चन एक और थोड़ा सा सिंपल सा लेते हैं, उसके बाद फिर अगला वीडियो में हम बना करके। तीन सिक्के एक साथ उछाले जाते हैं, प्रत्येक सिक्के का एक ही पहलू ऊपर आने की संभावना यानी प्रायिकता क्या होगी, यानी तीन सिक्का। तो सबसे पहला चीज़ ये कि जितने सिक्के होंगे उतना, जैसे तीन सिक्का है तो एक सिक्का में दो पहलू होते हैं, एक होता है हेड और दूसरा होता है टेल, तो ये होता है दो, लेकिन सिक्के होंगे तीन, तो टोटल जो संभावना बनेंगे वो बनेंगे आठ। ये हुआ टोटल, तो टोटल संभावना आठ, लेकिन एक ही सब पर हेड आना चाहिए, तो सब पर अगर हेड आएगा तो एक ही कंडीशन है कि सिर्फ एक ही बार तीनों सिक्के पर हेड आएंगे, एक ही बार तीनों सिक्के पर टेल आएंगे, और बाकी बार दो बार हेड, दो बार टेल, एक बार हेड टेल, ऐसे करके आठ पॉसिबिलिटी बनते हैं। तो यहाँ पर का एक ही बार ऐसा कंडीशन आएगा जिसमें तीनों सिक्कों पर हेड आएगा या तीनों सिक्कों पर टेल आएगा, तो एक ही कंडीशन बनता है। तो इसको बनाने का तरीका ये है कि जो कंडीशन कहता है उसको ऊपर लिखिए और जो टोटल है उसको नीचे लिखिए। तो हमारे पास एक बार ऐसा चांस आएगा जिसमें तीनों ऊपर आएंगे एक जैसे, और टोटल कितने हैं आठ, तो हमारा जो पॉसिबिलिटी बनेगा वो एक अनुपात आठ होगा, यानी वन बाई एट। तो आज क्वेश्चन को इतना ही रखते हैं, फिर अगले वीडियो में मिलेंगे। चलिए thank you.